हे फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि लास्ट वीक आपका बहुत ज़्यादा अच्छा गया होगा। चलिए अब बात करते हैं कि फिफ्थ दिसंबर से लेके इलेवेंथ दिसंबर तक का आपका वीक कैसे जाएगा। लेकिन वो बात करने से पहले अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं करा तो पहले जाके सब्सक्राइब करिए। चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम एरीज मेष राशि की। सो, Aries आपके लिए जो कार्ड आया है वो है किंग ऑफ स्वॉर्ड्स का। सो, कहीं ना कहीं इस वीक आप बहुत ही ज़्यादा कमांडिंग और अथॉरिटी के नेचर में होंगे जो कंट्रोल चाहता है। और इस वीक आप देखेंगे कि आपका जो एनालिटिक स्किल है और इंटेलेक्चुअल पावर है वो बहुत हाई होगी। लोग आपसे एडवाइस मांगने आएंगे क्योंकि आपकी जो स्किल्स हैं इस वीक वो एक राजा की तरह होगी जो एकदम सही एडवाइस देगा आपने जो भी उनसे एडवाइस मांगने आएगा। आपके लिए आया है जजमेंट कार्ड। सो कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि आपका जो टाइम है वो चेंज के लिए है, कोई फीडबैक के लिए है, कुछ कोई चीज़ एंड होगी या मैच्योर होगी, एंड जब भी कोई एंडिंग होती है तो उसके साथ एक न्यू बिगनिंग भी होती है और चेंज जो होता है वो हमेशा अनअवॉइडेबल होता है। So ensure that you are okay with the change, you are positive with the change. अपने आइडियाज़ पे काम करिए और चेंज को पॉजिटिविटी से आप स्वीकार करिए, आपका वीक बहुत अच्छा जाएगा। Gemini के लिए आया है टू ऑफ कप्स। देखिए जब भी ये कार्ड आता है तो आपके लिए वही एडवाइस है कि कोई है जो आपके पास आएगा इस week, so be ready for that. कोई रोमांटिक अट्रैक्शन होगी, मैरिज के लिए प्रपोजल आ सकता है या फ्रेंडशिप के लिए एक नई फ्रेंडशिप की बिगनिंग हो सकती है। कहीं ना कहीं इक्वालिटी है आप दोनों के बीच में। So let's go ahead with this new relation. It's just a give and take relation, I would say. Equal opportunities होंगी आप दोनों के पास, so please enjoy your week. Cancer आपके लिए आया है नाइट ऑफ कप्स। इस वीक अगर आप देखें तो आप थोड़े से इमोशनल होंगे, थोड़े आर्टिस्टिक एंड थोड़े रोमांटिक भी हो सकते हैं। और इस वीक आप अपने जो एक्शंस लेंगे वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनली होके लेंगे, लॉजिकली नहीं सोचेंगे। एंड लाइफ में ना बैलेंस की बहुत ज़रूरत है। सो आपसे मेजर रिक्वेस्ट है कि आप बैलेंस होके अपने डिसीजन लीजिए। अगर आप खाली इमोशनली होके अपने डिसीजन लेंगे तो आपको उससे प्रॉब्लम हो सकती है। So use your logic also before taking any decision. Leo आपके लिए आया है सेवन ऑफ कप्स। कहीं ना कहीं आप इस वीक बहुत ज़्यादा आपको चॉइसेस होंगी, आपको डिल्यूजन भी होगा किसी चीज़ का, लेकिन उन चॉइसेस से आप कंफ्यूज नहीं होना, because जो चॉइसेस आ रही हैं कहीं ना कहीं डिल्यूजन फैलाने के लिए ही आ रही है। सो यूज़ योर लॉजिक, अपने मन से देखिए कि आपकी इनर कॉन्शियस क्या कहती है, because कहीं ना कहीं जो चीज़ आपके सामने आएगी वो आपके ड्रीम वर्ल्ड में भी आपको दिखेगी। सो, उसके हिसाब से आसपास डिस्कस करके डिसीजन लीजिए ताकि आपका डिसीजन जो है वो हेल्दी जाए, ना कि डिल्यूजन बेस्ड होए आपका डिसीजन।
सो वर्गो, आपके लिए कार्ड आया द एम्प्रेस का। सो इस week you actually have the power. आप बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं और कहीं ना कहीं आपकी जो विजन है वो मैनिफेस्ट होने वाली है। आपके आसपास आपकी सारी इंस्पिरेशन है जिससे आपको पॉजिटिविटी मिलेगी। सो नेचर को देखिए, नेचर आपको हर चीज़ प्रोवाइड कर रहा है जो आपको चाहिए। So you need to celebrate this, you need to be creative enough because it's time for your manifestation. So ensure you are thinking everything in the positive sense because nature will manifest what you think this week. So अगर आपने नेगेटिव सोचा तो नेगेटिविटी भी मैनिफेस्ट हो सकती है। So be cautious for that. So Libra, आपके लिए आया पेज ऑफ वैंड्स। कुछ ना कुछ आपके पास इस वीक नया काम आएगा जो आप पहले या तो नहीं करा या आप उसके लिए बहुत कैजुअल हो जाएंगे। सो, जो भी आपके पास काम आए, सो इंश्योर करिए कि आप केयरलेसली उस काम को ना करिए, आपको बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी से उस काम को करना है। Ensure you are putting your best creative and your energy in it, because कहीं ना कहीं आपके पास उस काम के लिए एक्सपीरियंस कम है। सो, अगर आप कहीं से वो काम सीख सकते हैं पहले करने से पहले तो सीख लीजिए। सीखने में देखिए कोई छोटा नहीं होता है, बट उस काम को रिस्पॉन्सिबिलिटी से करना आपके लिए यही इस वीक की मेजर गाइडेंस है। स्कॉर्पियो, आपके लिए आया है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। इस वीक आप कहीं ना कहीं औरों की हेल्प करेंगे और वैसे भी कहते हैं कि जब आपके सोसाइटी ने दिया है तो वापस we should give back to the society for the people who are in need. So be proud of yourself and say thanks to the people who are taking your help. So अपने आप को ऊपर दिखा के हेल्प ना करना, because what you have got from the nature you are returning that back to the nature. Sagittarius, आपके लिए इस बार ही आया है टेम्परेंस का कार्ड। सो कहीं ना कहीं आपके पास जो काम आएगा आपको उसमें मिडिल वे निकालना है, आपको बैलेंसिंग करनी है, because that's the message from the nature to you. Nature का आपके पास सपोर्ट रहेगा अगर आप चीज़ों को इंटीग्रेट करेंगे कुछ नया निकालने के लिए। लेकिन आपके लिए सबसे मेजर एडवाइस है कि आगे बढ़ने से पहले पुरानी चीज़ों को बैलेंस करिए, उनको अलाइन करिए, फिर आगे चलना। कैप्रिकॉन, आपके लिए कार्ड आया है द टॉवर का। So be ready for an unexpected shock, because कहीं ना कहीं कुछ चीज़ है जो आपके लिए अच्छी नहीं होगी, कोई आपको ऐसी न्यूज़ मिल सकती है जो आपके लिए अच्छी ना हो। So be ready for that. और अगर आप पॉजिटिव सोचेंगे कि आप उसको कैसे सॉल्व करें तो वो सॉल्व भी हो जाएगी, बिकॉज कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो सॉल्व नहीं हो सकती हो। एक्वेरियस, आपके लिए कार्ड आया है क्वीन ऑफ कप्स का। कहीं ना कहीं आप इमोशनल होंगे इस हफ्ते, आप इमोशनली एक जगह पर बैठ के किसी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में सोचेंगे या किसी पर्टिकुलर बंदे के बारे में सोचेंगे। रोमांटिक भी होंगे, लेकिन इस हफ्ते आपके लिए सबसे मेजर एडवाइस ये है कि अपने दिल की, अपने इंट्यूशन की सुनिए, बिकॉज आपको जो वीक में काम करना है कहीं ना कहीं उस चीज़ का आपके पास इंट्यूशन होगा। अगर आपके कोई प्रॉब्लम भी आएगी उसको सॉल्व कैसे करना है उसका भी आपको आपका इंट्यूशन ही बताएगा। So listen to yourself, that's the major advice for you.
पाइसेस, आपके लिए वार्निंग का कार्ड आया है क्योंकि कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है जो आपकी तरफ आ रही है। You have to protect yourself, so be guarded, because आप किसी और के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रह सकते। आपको अपना डिफेंस सिस्टम खुद बनाना है। आप किसी और के ऊपर डिपेंड करेंगे तो आपको उससे प्रॉब्लम हो सकती है। आपके पास स्ट्रेंथ बहुत है, आपके पास विजडम बहुत है, आपके एक्सपीरियंस बहुत है, सो उसके बेसिस पे अपना गार्ड बनाइए। उम्मीद करता हूँ कि आप सबका वीक ये बहुत अच्छा जाएगा और ऐसे ही नेक्स्ट वीक में prediction के लिए आप मेरे साथ बने रह सकते हैं। Thanks a lot everyone, have a great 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 week ahead. Thank you, bye, see us.